हलो दोस्तों वेलकम बेक टो मैंने दर न्यूव वीडियो तो आज हम लोग पिस्टिल कलर से ड्रॉइंग करने वाले हैं और उसके साथ दिये गए यह स्क्रेचर का भी यूज करेंगे एक ब्यूटिफुल लैंड्सकेप संसेट का हम लोग करने वाले हैं और यह है मेरा कियों धीरे धीरे करके और इसके बाद मैं डीप यलो को लेकर आसमान में कलर करें उसके बाद औरेंज देंगे उसके बाद रेड देंगे धीरे धीरे करके हम लोग डार्क की और जाएंगे पहले हम लोग आसमान को अच्छे से कलर कर लेंगे एफेक्ट दे देंगे फिनिस पर मैंने स्कालेट कलर का यूज कियूं जो आप लोग डार्क औरेंज भी बोल सकते हों, और इसको मैं पूरे नीची की और कवर अप करूँ गे इस कलर को अच्छे से, और यह कलर देने के बाद मैं फिर से अच्छे से ब्लेंड कर लूंगी उसके बाद मैं रेट कलर दूंगी जाकि शंसेट का एफेक्ट अच्छे से आ सके और यहां पर मैं फिर से ब्लेंड कर लूंगी थोड़ा बहुत उसके बाद नीचे की ओड चले जाएंगे यहां पर मैं वाइट कलर का थोड़ा बहुत यूज्ज की हो जाकि हम लोग स्क्रेचर के यूझ रुष करके पानी का इफ्ट दे सकते बाद में और यहां पर हम लोग वही कलर यूज करने वाले हैं जो आस्मान में हम लोग कलर किये थे जो है लेमेन येलो, मीडियम येलो, ओरेंज, स्कारलेट और रेड़ और यहां पर फिर से हम लोग अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे उसके बाद यहां पर हम लोग औरेंज देंगे उसके बाद और येलो देंगे मिक्स अप करेंगे अच्छे से इसके बाद डार्क ब्राउन देंगे और यहां पर मैंने डार्क ब्राउन को पानी भी यूज़ कर रही हूं उसके बाद थोड़ा बहुत पूर्शियन ब्लू डार्क ब्लू भी बोल सकतो आप लोग उसके बाद हम लोग ब्लैक लर का यूज़ करेंगे अच्छे से हाइलाइट करेंगे एफिक देंगे जहां जहा ब्लैक से हाइलाइट करेंगे और लास में फिनिसिंग के लिए हम लोग स्केचर का यूज़ करके पानी का इफिक देंगे और यहां पर आप लोग देश सकते हैं स्केचर का यूज़ करके मैं कैसे हाइलाइट क्यों पानी को और थोरा बहुत डिटेलिंग्स के बाद हो गया सुन्दर से संसेट पेंटिंग विद पेस्टल कलर इसी तरह वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक से स्काइब और सियर कीजिए